हेलो फ्रेंड्स, आज हम डिस्कस करने वाले हैं Sociology of development. यहाँ पर development and progress के बारे में क्या-क्या चीज़ें हैं, इसके बारे में क्या-क्या थ्योरी है, ये हम डिस्कस करने वाले हैं। तो पहले देख लेते हैं आज के क्लास में हम मेनली क्या-क्या डिस्कस करने वाले हैं। हमारा जो भी है पहले understanding of development and progress, मतलब Progress and development ये चीज़ क्या है। वैसे तो लिटरल मीनिंग में हम सब कुछ समझते हैं, लेकिन सोशियोलॉजिकल टर्म्स में इन चीज़ों का क्या इम्पोर्टेंस है, क्या या फिर क्या डेफिनेशन है, ये सारी चीज़ें हम देखेंगे। उसके बाद देखेंगे major perspectives on progress and development, मतलब किन किन लोगों ने development और Progress के ऊपर थ्योरीज दिया है, उनका थ्योरी का मेन पार्ट क्या है। आज के क्लास में हम उन लोगों का मेन मेन जो भी टॉपिक है, जिस चीज़ पे उन्होंने development के बारे में क्या बताया है, वो मेन मेन टॉपिक देखेंगे। उसके बाद अगले क्लास में हम हर एक इंसान का जो भी टॉपिक है वो डिस्कस करके देखने की कोशिश करेंगे। तो फिर चलिए आज का क्लास शुरू करते हैं। अगर आप हम मेरे इस चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लेना, अगर वीडियो अच्छा लगे तो लाइक भी कर देना। तो फिर आज क्लास शुरू करते हैं। यहाँ पर पहला जो चीज़ है, हमें अच्छी तरीके से पता होना चाहिए कि development and progress चीज़ क्या है। Development and progress mainly हमारा पॉजिटिव सेंस में यूज़ होता है। हम सब हर वक्त ये चीज़ पॉजिटिव सेंस में नॉर्मली यूज़ करते हैं, लेकिन ऐसी बात नहीं है कोई development होगा तो वो Progress ही होगा, ऐसी बात नहीं। बहुत सारे टाइम ऐसा भी होता है कि कुछ कोई भी development प्रोजेक्ट हुआ लेकिन उसके वजह से Progress नहीं, Progress ना होने के भी चांसेस होते हैं। और हमारा जो भी ह्यूमन सोसाइटी है, ये ह्यूमन सोसाइटी बहुत सारे चेंजेस से गुजर रहा है। हम जब भी पहले के ज़माने में थे, हम बंदर के थे, बंदर जैसे थे, उससे धीरे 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 करके हम इंसान जैसे बने। हमें, हम पहले जंगलों में रहते थे, धीरे धीरे घर बनाए। अब जो भी सिचुएशन में है, कुछ सालों बाद उससे बहुत डिफरेंट हो जाएंगे। मतलब हमारा जो भी ह्यूमन सोसाइटी है वो बहुत ही चेंज हो रहा है। इसने बहुत सारे टाइम में बहुत चेंजेस या फिर बहुत Progress और बहुत development देखे हैं। पहले के जो भी सेंचुरीज थे वहाँ पर development को Progress बताया जाता था, उसके बाद इसको एक ग्रोथ बोला गया, उसके बाद इसको चेंज बोला गया, उसके बाद इसको मॉडर्नाइज, मॉडर्नाइजेशन बोला गया।
अब हम जब भी Development के बारे में बोलते हैं, Development को सिर्फ इकोनॉमिक टर्म में डिस्कस नहीं करते, सिर्फ इकोनॉमिक प्रोग्रेस होने से ही हम डेवलप नहीं, Development नहीं कहते। अब हम सोशल और ह्यूमन Development को भी वो नॉर्मल Development में यूज़ करते हैं। मतलब जब भी हम Development बोलते हैं तब इकोनॉमिक के साथ साथ सोशल और ह्यूमन Development को भी इंक्लूड कर देते हैं। तो अब देखते हैं कि हमारा जो भी मेजर पर्सपेक्टिव्स है या फिर जो भी इंसान है, जो भी थिंकर है, सोशियोलॉजिस्ट है, Development के बारे में क्या-क्या चीज़ें उन्होंने बोला है कि हमारा ह्यूमन सोसाइटी पिछले ज़माने में कैसा था और चेंजेस कैसे हुए और अब हम किस जगह पर है। अलग-अलग थिंकर ने अलग-अलग तरीके से इसको डिफाइन किया है। हमें ये क्लास बहुत अच्छी तरीके से देखना होगा, अगर हो सके तो बार-बार देखना, क्योंकि ये चीज़ें हमें बाई हार्ट करना है, इसको हमें बहुत अच्छी तरीके से सीखना है, क्योंकि यहाँ पर हम देख के ऐसे लग सकता है कि अरे ये सारे चीज़ें तो हमको मालूम है, लेकिन हर थिंकर का अलग-अलग देखने का नज़रिया है, उस चीज़ को हमको याद रखना होगा। तो हम शुरुआत करते हैं Auguste Comte से। Auguste Comte ने ये सोसाइटी को दो हिस्सों में बा-, बांटा था या फिर दो पार्ट्स में डिवाइड किया था। एक है सोशल स्टेटिक्स और दूसरा है सोशल डायनामिक्स। सोशल स्टेटिक्स मतलब जो भी चीज़ें हमारे सोसाइटी में स्थिर रहता है, जिसमें मेनली बहुत ज़्यादा कुछ चेंजेस नहीं आते हैं, जैसे मेजर इंस्टीट्यूशंस और इंस्टीट्यूशनल कॉम्प्लेक्स, जो भी हमारा इंस्टीट्यूशन है उसमें ज़्यादा, बहुत ज़्यादा कुछ चेंजेस नहीं होते हैं, उनको कहा जाता है सोशल स्टेटिक्स। और दूसरा होता है सोशल डायनामिक्स। सोशल डायनामिक्स का मतलब हमारा सोसाइटी में जो भी Development एंड चेंज होता है उसको कहा जाता है सोशल डायनामिक्स। अब देखते हैं L H Morgan के बारे में। L H Morgan ने सोसाइटी को तीन स्टेजेस में डिवाइड किया है, मतलब उन्होंने एक इवोल्यूशनरी पर्सपेक्टिव दिया है, मतलब सोसाइटी धीरे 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 इवोल्यूशन के बाद किस स्टेज से किस स्टेज में आया है। उन्होंने तीन स्टेज को बताया है। तीन स्टेज है, सेवेगरी, बारबारिज्म और सिविलाइजेशन। सेवेगरी मतलब एकदम पुराने ज़माने, जब हम हिप्पीज की तरह रहते थे, जंगलों में रहते हैं थे, जहाँ पर हमारा कोई अता पता नहीं था, हम जंगल में ही सब कुछ करते थे। उसके बाद बारबारिज्म मतलब हम थोड़ा बहुत सिविलाइज्ड होना जस्ट चालू ही किए थे, उसको कहा जाता है बारबारिज्म। और उसके बाद सिविलाइजेशन, जब हम धीरे धीरे सिविलाइज हो होने लगे, गांव बनने लगे, शहर बनने लगे, उसको कहा जाता है सिविलाइजेशन। ये जो इनका थ्री स्टेजेस है, इन थ्री स्टेजेस में हर स्टेज में तीन तीन पार्ट है। ये सारे चीज़ें हम अगली क्लास में डिटेल में डिस्कस करेंगे।
आज हम बस देखेंगे इनका मेजर जो भी पर्सपेक्टिव है Development and Progress को लेकर, ये सारे चीज़ें सिर्फ डिस्कस करने वाले हैं। अब बढ़ते हैं अगली थिंकर की तरफ। उसके बाद हमारा आते हैं Karl Marx. Karl Marx ने मेजरली मोड्स ऑफ प्रोडक्शन के बारे में ब-, ब-, बताया था। मतलब सोसाइटी हमारा जो भी प्रोग्रेस करता है वो मोड ऑफ प्रोडक्शन की चेंजेस की वजह से ही होता है। हमारा जो भी पहला है एशियाटिक, दूसरा एंशियंट, उसके बाद फॉडल और लास्ट में कैपिटलिस्ट सोसाइटी। एशियाटिक सोसाइटी क्या है? एशियाटिक सोसाइटी मेनली हमारा जो भी एशिया का मॉडल है उसको बताया जाता है एशियाटिक। यहाँ पर मेनली प्रिमिटिव कम्युनिज्म होता है, मतलब ओनरशिप जो भी लैंड का होता है, मतलब जो भी ओनर होता है लैंड का वो अकेला इंसान नहीं होता है, वो एक पूरा कम्युनिटी उस चीज़ का ओनर होता है, उस चीज़ का या फिर उस लैंड का ओनर होता है। उसके बाद आता है एंशियंट सोसाइटी। एंशियंट सोसाइटी में सबसे ज़्यादा जो याद रखने वाली बात है वहाँ पर था मास्टर और स्लेव। कोई एक इंसान होता था मास्टर और उसके बहुत सारे स्लेव्स होते थे। जो भी हम फिल्मों में देखते हैं कि किसी का कोई एक मास्टर है, मास्टर है और बाकी लोग उसका स्लेव है। ये हम वेस्टर्न सोसाइटी में बहुत ज़्यादा देखते थे। वहाँ पर जो भी ब्लैक इंसान थे उन लोगों को स्लेव की तरह रखा जाता है और जो वाइट इंसान थे वो लोग मास्टर होते थे। उसके बाद feudal, feudal society. Feudal society में लॉर्ड और सर्फ का एक आइडिया आया था। लॉर्ड और सर्फ का मतलब क्या है? कोई भी एक लैंडलॉर्ड होता था जो उस लैंड का ओनर होता था और सर्फ जो था वो उसको कल्टीवेट करता था, कल्टीवेट करके उसका जो भी है हिस्सा उसको दे देता था। ये हम याद रख सकते हैं मेनली जजमानी सिस्टम से। जजमानी हमारे यहाँ पर जैसा होता है, जजमान एक इंसान उसका लैंड ओनर होता था और बाकी लोग काम करते हैं, काम करके उसको बैक करके देते हैं। इसको कहा जाता है फॉडल सोसाइटी। और आखिर में जो सोसाइटी इवॉल्व हुआ वो है कैपिटलिस्ट सोसाइटी। यहाँ पर दो तरीके के लोग होते हैं, बोर्जुआ और प्रोलेटेरिएट। बोर्जुआ जो है वो होते थे जो भी लैंड ओनर, मतलब जो भी फैक्ट्री ओनर्स होते हैं वो होते हैं बोर्जुआ, और proletariat means workers. Karl Marx के हिसाब से सोसाइटी इन स्टेजेस में, इस, इन चार स्टेजेस में इवॉल्व हुआ है। पर हमको याद रखना है कि उन्होंने बोला था कि कैपिटलिज्म, कैपिटलिस्ट सोसाइटी के बाद और एक सोसाइटी आएगा, आएगा जिस, जिसको कहा जाएगा सोशलिस्ट सोसाइटी, या फिर हम कहते, कह सकते हैं उसको सोशलिज्म। मतलब वहाँ पर कोई भी भेदभाव नहीं होगा, वहाँ पर सभी का समान हक होगा। उसके बाद वापस समाज में आ जाएगा कम्युनिज्म।
ये हमें याद रखना है। हम, मैंने, मेरे जो चैनल है यहाँ पर एक प्लेलिस्ट है सोशल थ्योरी, वहाँ पर Karl Marx, Max Weber, Emile Durkheim, Auguste Comte, Herbert Spencer, इन सब के बारे में डिटेल्स क्लास है। आपको कभी भी इस चीज़ के बारे में अगर दिक्कत हो वो क्लास देख लेना, आपका जो भी डाउट है वो सब क्लियर हो जाएगा। अब देखते हैं Herbert spencer ने development and progress के बारे में कैसे क्या बताया था। उन्होंने सोसाइटी को इवोल्यूशन ऑफ सोसाइटीज़ के थ्रू समझाया था। उन्होंने दो सोसाइटी में डिवाइड किया था, एक है होता था मिलिट्री सोसाइटी, उसके बाद इंडस्ट्रियल सोसाइटी। उनके हिसाब से सोसाइटी मिलिट्री सोसाइटी से इंडस्ट्रियल सोसाइटी में इवॉल्व हुआ था। मिलिट्री सोसाइटी में क्या था, मेनली जो भी प्रॉपर्टी था सबसे मेन कैरेक्टरिस्टिक्स वो था कंपलसरी कोऑपरेशन। मतलब मिलिट्री सोसाइटी जो पहले के ज़माने में सोसाइटी में था कंपलसरी कोऑपरेशन, मतलब एक दूसरे से कंपलसरी कोऑपरेशन होता था कि एक दूसरे को सहायता करने की ज़रूरत ही थी, वो लोग डिनाई नहीं कर सकते। लेकिन आज के ज़माने जो है इंडस्ट्रियल सोसाइटी में जो है वो है वॉलंटियरी कोऑपरेशन, एक दूसरे को सहायता कर भी सकते हैं नहीं भी कर सकते, अपनी मर्जी। लेकिन पहले के ज़माने में कंपलसरी कोऑपरेशन होता था कि सहायता करना ही होगा, नहीं किया तो आप सोसाइटी से निकाल दिया जाओगे। फिर देखते हैं Ferdinand Tonnies, F Tonnies. F Tonnies ने क्या कहा था, सोसाइटी को दो हिस्सों में बांटा था, एक था जेमिनशेफ्ट और दूसरा जेशलशेफ्ट। जेमिनशेफ्ट क्या था, जेमिनशेफ्ट मेनली कम्युनिटी और जेशलशेफ्ट एसोसिएशन। कम्युनिटी का मतलब क्या है, कम्युनिटी है जहाँ पर बहुत सारे लोग एक साथ मिलकर रहते हैं, उनका कोई फाइनल टारगेट नहीं होता है, उनका मेन पर्पस ही होता है एक साथ रहना। और जेसलशेफ्ट मतलब एसोसिएशन, यहाँ पर बहुत सारे लोग इकट्ठा होते ही है कोई स्पेसिफिक पर्पस के लिए। अगर हमें एग्जाम्पल के तौर पे ले तो कोई भी एनजीओ, एनजीओ में जो लोग रहते हैं वो लोग एक एसोसिएशन फॉर्म करते हैं, मतलब उनका काम है लोगों को हेल्प करना। हेल्प करने के बाद अपने अपने घर चले जाते हैं, उनका इसके बाद कोई इकट्ठा कोई काम नहीं रहता, इसको कहा जाता है एसोसिएशन। हमें फर्डिनेंड tonnies का याद रखना होगा टू टाइप्स ऑफ सोसाइटी, एक है जेमिनशेफ्ट, दूसरा है जेशलशेफ्ट। उसके बाद हम आते हैं Emile durkheim. Emile durkheim ने सोसाइटी को दो टाइप्स में बांटा था, एक है मैकेनिकल सोलिडरिटी और दूसरा है ऑर्गेनिक सोलिडरिटी। मैकेनिकल सोलिडरिटी होता था प्री इंडस्ट्रियल सोसाइटी, मतलब इंडस्ट्रियल सोसाइटी के आने से पहले जो सोसाइटी था वहाँ पर होता था मैकेनिकल सोसाइटी। और आज के ज़माने में जो सोसाइटी है, मतलब इंडस्ट्रियल में सोसाइटी में जो है वो है ऑर्गेनिक सोलिडरिटी। मैकेनिकल सोलिडरिटी में है होता था Agreement and identity between people, मतलब लोगों में एकता होता था। और ऑर्गेनिक सोशल सॉलिडारिटी में एक दूसरे को टॉलरेट करना, उनका डिफरेंस के वजह से इकट्ठा रहना, कॉन्फ्लिक्ट के वजह से इकट्ठा रहना, उसको कहा जाता है ऑर्गेनिक सॉलिडारिटी। हम सिंपल टर्म में याद रख सकते हैं मैकेनिकल सॉलिडारिटी मतलब पहले के ज़माने में और ऑर्गेनिक सॉलिडारिटी मतलब आज के ज़माना। उसके बाद Max weber. Max weber ने सोसाइटी को बोला था कि सोसाइटी पहले ट्रेडिशनल प्री इंडस्ट्रियल था और आज हो गया है रैशनल कैपिटलिस्ट। उन्होंने इस चेंज को बताया था कि ये चेंज क्यों हो रहा है। उन्होंने बोला था कि ये चेंज हो रहा है because by a process of rationalization of religious belief. Religious belief में जो चेंजेस हो रहा है, रेशनलाइजेशन हो रहा है, लोगों की थिंकिंग जो भी चेंज हो रहा है रिलीजियन में, उसके वजह से सोसाइटी चेंज हो रहा है। Max weber का मेन थीम ही था कि रिलीजियन ही सारे चीज़ों को कंट्रोल कर रहा है, रिलीजियन के चेंजेस की वजह से ही हमारे सोसाइटी में चेंजेस हो रहा है। उसके बाद देखते हैं L T Hobhouse. Hobhouse ने क्या कहा था? हॉबहाउस का मेन आइडिया था मॉरल development. उसने फोकस किया था मॉरल development में। उन्होंने कहा था development of the human mind was the crucial factor in social development. मतलब सोशल development में सबसे क्रूशियल जो फैक्टर है वो है development ऑफ ह्यूमन माइंड। मतलब हमारा जो भी ब्रेन है उसमें जो development होता है वही सोशल development का कारण है। उसके बाद उन्होंने बोला था mental development includes the development of moral ideas towards the idea of a rational ethics. मतलब किसी भी चीज़ को मेंटल development अगर हमारा होगा तो हम किसी भी चीज़ को मॉरली चिंता कर सकते हैं, हम मॉरली सोच सकते हैं, सिर्फ हम रैशनली नहीं सोचेंगे, मतलब सिर्फ जुक्ति से नहीं सोचेंगे, सोचेंगे, वहाँ पर हम अपना मॉरल आइडिया भी यूज़ करेंगे। उसके बाद हमारा नेक्स्ट थिंकर है Talcott parsons. Talcott Parson में सोसाइटी को तीन इवोल्यूशनरी स्टेजेस में डिवाइड किया था। पहला है प्रिमिटिव या फिर आर्कियक सोसाइटी, इंटरमीडिएट सोसाइटी और मॉडर्न सोसाइटी। प्रिमिटिव सोसाइटी मतलब एकदम पुराना टाइम का सोसाइटी, इंटरमीडिएट मतलब पुराने के बाद जो मिडल में जो फेज था हम उसको कह सकते हैं रेनेसा पीरियड जो था या फिर हमारा एनलाइटनमेंट पीरियड जो था उसको कह सकते हैं इंटरमीडिएट सोसाइटी। मतलब ट्रांजिशनल जो स्टेज था वो है इंटरमीडिएट सोसाइटी। उसके बाद जो सोसाइटी है वो है मॉडर्न सोसाइटी, मतलब आज के ज़माने का जो इंडस्ट्रियल सोसाइटी है उसको कहा जाता है मॉडर्न सोसाइटी।
तो आज का क्लास यहाँ तक ही। जो जो थिंकर्स थे उनको हमने अच्छी तरीके से कवर करने की कोशिश की। यहाँ पर हमारा नौ थिंकर्स हैं, उनका मेन मेन पॉइंट मैंने जितना हो सके आपको याद कराने की कोशिश की। बाकी आपका मेहनत क्या क्या करेगा इसके ऊपर है। अगर आज का क्लास अच्छा लगा हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना। मिलते हैं अगले क्लास में। Thank you.